Dear Friends, मैं रामा अतार कांटीवाल आपकी इस YouTube चैनल Online English Classes by रामा अतार कांटीवाल में सभी का हार्दिक श्वागत करता हूँ Friends, यदि अभी भी जिन्होंने इस YouTube चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हैं, वे इस YouTube चैनल को सबस्क्राइब कर दें और बेल आइकन को अबस्से प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियोज की जानकारी आपको शही समय पर मिल सके हैं दोस्तु, आज हम There's No Yous और There Is No Yous के बारे में पड़ेंगे हैं दोस्तु, इसको हम या तू There's No Yous या फिर इसको हम इस तरह से भी कह सकते हैं There Is No Yous दोस्तु, इस परकार के सेंटेंसेज के हिंदी वाक्यों के अंत में पहचान के रूप में कोई फाइदा नहीं है दिया हुआ होता है अगर कोई हिंदी का वाक्य है उसके अंत में कोई फाइदा नहीं है इस तरह से दियावा है तो इस परकार के वाक्यों के अंग्रेजी कैसे बना है यही आज आप इस वीडियो के मात्यम से सीखेंगे दोस्तों इस परकार के सेंटेंसेज को बनाने का तरीका क्या होता है यह हम इस स्ट्रक्चर के मात्यम से सीखेंगे जैसा कि आपको स्क्रीन पर स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है सबसे पहले इस परकार के वाक्यों को बनाने के लिए there's no use या फिर there is no use का प्रियो किया जाता है दोस्तों इसके पसात वर्ब की first form प्लस ing वर्ब की first form प्लस ing का प्रियो किया जाता है और इसके पसात अगर अन्य कोई सब दियावा है तो इसके आखिर में अपन यूज करते हैं यानि सबसे पहले there is no use या फिर there's no use उसके पसात मैन वर्ब की first form प्लस ing प्लस others इस pattern या structure के माद्दिम से अपन इस परकार के वाक्यों बनाते हैं दोस्तू आज हम कुछ example दिये वे हैं उन examples की साहिता से और इस परकार के वाक्यों को बनाने का तरीका सिखेंगे हैं दोस्तू इसमें पहला वाक्य दियावा है कि शमझाने का कोई फाइदा नहीं है दोस्तू इसके अगर अंग्रेजी बनाने है तो सबसे पहले आपन देखें इस sentence के अंद में दियावा है कोई फाइदा नहीं है इसका मतलब इस परकार के वाक्यों की अंग्रेजी किस तरह से बनाएंगे सबसे पहले there is no use या फिर there is no use इसके पास साथ मेंवर्ब की first form plus ing का use करेंगे दिखें सबसे पहले there is no use और इसके बाद में मेंवर्ब क्या है शमझाना, explain करना तो explain कि मेंवर्ब की first form plus ing explaining there is no use explaining या फिर there is no use explaining समझाने का कोई फाइदा नहीं है दोस्तु इसका अगला sentence है कि चिलाने का कोई फाइदा नहीं है इती आवा है दोस्तु इस वाक्य के अंध में भी क्या दियावा है कोई फाइदा नहीं है इसका मतलब हम इसकी जब इंगलीज बनाएंगे तो वो उसी structure के मात्दिम से कौन सा जैसे सबसे पहले there is no use और plus तो चिलाने का कोई फाइदा नहीं है इसकी अंग्रेजी क्या होगी there is no use shouting या फिर there is no use shouting चिलाने का कोई फाइदा नहीं है दोस्तों अगला वाक्य है रोने का कोई फाइदा नहीं है दियावा है देखी स्क्रीन पर रोने का कोई फाइदा नहीं है इस वाक्य क्यांत में भी दोस्तों क्या दियावा है कोई फाइदा नहीं है ये पहचान के रूप में इसको आपन इस तरह से समझ सकते हैं कोई फाइदा नहीं है इसका मतलब सबसे पहले there is, no use या there is, no use और उसके परशाद man work की first form plus ing का प्रियोग करेंगे सबसे पहले there is, no use और उसके बाद में इस वाक्य में man work क्या है रोना, cry तो first form plus ing क्या हो गया crying तो इसका इंगलिस में क्या होगा there is, no use crying रोने का कोई फाइदा नहीं है इसके इंगलिस इस तरह से हो गये दोस्तों अगला sentence अगला sentence है जाने का कोई फाइदा नहीं है इसमें man work क्या है जाना गो तो गो की first form plus ing क्या होती है going तो इंदी के बाके में देखे क्या लिखावा है कोई फाइदा नहीं है इसका मतलब इस sentence में सबसे पहले कहेगा there is no use या फिर there is no use और इसके पसा man work की first form plus ing यानि going there is no use going जाने का कोई फाइदा नहीं है दोस्तु इसके अगला sentence क्या दियावा है कि लडने का कोई फाइदा नहीं है लडने का कोई फाइदा नहीं है इस वाक्य क्यान्त में भी क्या दियावा है कोई फाइदा नहीं है इसका मतलब सबसे पहले there is no use और उसके बाद man work की first form plus ing का use करेंगे तो सबसे पहले अपने लिखा there is no use और फिर वाक्य में man work क्या है लडना fight तो fight की first form plus ing क्या होगी fighting तो आगे अपन लिख देंगे fighting तो इसके English क्या होगी there is no use fighting या फिर there is no use fighting लडने का कोई फाइदा नहीं है दोस्तु एक और sentence दिया वा है जैसे कि there is no use playing there is no use playing तो इसका इदिमे क्या होगा खेलने का कोई फाइदा नहीं है there is no use कोई फाइदा नहीं उसके पर शाद man work की first form plus ing खेलने का तो playing there is no use playing खेलने का कोई फाइदा नहीं है दोस्तु इस तरह से अपन इंग्लीज में छोटे छोटे वाक के बना कर और अंग्रेजी को अच्छी तरह से अपन सेख सकते हैं तो आज हमने इस वीडियो के माद्दिम से there is no use या there is no use कोई फाइदा नहीं है के बारे में पढ़ा दोस्तु इसके बारे में आप कमेंट अवस्य करना अगर आपको कुई भी चीज समझ में नहीं आई हो तो आप कमेंट में अवस्य लिखें ताकि उसके बारे में शमाधान किया जा सके हैं दोस्तो इसी तरह से अपन और भी कुछ ऐसे sentence का अभ्यास कर सकते हैं जैसे अपने कोई भी sentence लेते हैं कि बाहर जाने का कोई फाइदा नहीं है इस वाक्य में देखें कोई फाइदा नहीं है तो इसमें भी किसका यूज करेंगे there's no use फिर आगे में नबर की फर्स्ट परम प्लस ing going और फिर बाहर आउट there is no use going out बाहर जाने का कोई फाइदा नहीं है या फिर देखें आपन अग नेक्स सेंटेंस लेते हैं कि खाने का कोई फाइदा नहीं है तो सबसे पहले there's no use और फिर खाने का eating there's no use eating खाने का कोई फाइदा नहीं है या फिर ग्रेह कारिये करने का कोई फाइदा नहीं है तो अपने इसके इंगलिस कैसे बनाएए there's no use doing homework ग्रेह कारिये करने का कोई फाइदा नहीं है किसी तरह से दिखे दूद पेने का कोई फाइदा नहीं है इसकी इंगलिस क्या होगी There is no use drinking milk दूद पेने का कोई फाइदा नहीं है दोस्तु इसी परकार से हम छोटे छोटे वाक्य लेकर और उसकी इंगलिस बना सकते है कम से कम आप 10 sentence ले और फिर उसकी इस structure के मादिम से और उनको बनाने का अभ्यास अवस्य करें ताकि There is no use का वाक्यों में परियोग कैसे करें इसको सीखना आसान हो जाए फिर भी अगर कोई समस्या हो तो आप कमेंट में अवस्य लिख है आज के लिए इतना है वीडियो को आखिर तक देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है वे नाइस टेश जाए